हलो फ्रेंड, हलो आवरिवान, कैसे हो, मैं आण से हर्षिदा पटेल, आज हम बनाएंगे चावल की खीर, तो चावल की खीर बनाने के लिए हुमें चाहिए यह अमुल का फूल फैट वाला गोल्ड मिल्क है, हमें यह फूल फैट वाला मिल्क ही लेना है इसमें और यह अमुल का मिठाई मैठ है, यह है चारोडी दाना, इलाइची पाउडर और केशर दाना, और यह है काजु बादम पिस्ता की मैंने कत्रों करके रखी है, तो चलो शुरू करते हैं हम चावल की खीर बनाने, तो हमें एक हैवी बॉटम पैंच चाहिए, हमें इसमें दूद गरम करना है, तो हैवी बॉटम पैंच होगी नहीं, तो इसमें चिपकेगा नहीं, इसमें हम लेंगे यह अमुल का गी, अमुल का गी लेके हम इसे ऐसे स्प्रेड करेंगे, जिससे हमारा यह दूद चिपके नहीं इसमें, कि अध्य पैंगे टॉटम पैंगे, आरने स्प्रेड करेंगे, यह लेगगे यह दिए वादा भी जए बॉटम पैंगे, यह रचाइब टुटम अग्अगे एसे जड़ी जब तो है अध्या व्यां, हम यहां दूद को उबालाए तब तक हम इसके इसको गरम करेंगे इसमें हमें खीर बनाने के लिए हमें चावल तो यह मैंने चावल को दूद में ही बोईल करके रखा है इसमें थोड़ा वक्त लगता है तो मैंने यह चावल को दूद में ही बोईल करके रखा है मैंने यहां एक कप चावल तो मैंने चार कप इसमें दूद लिया है और इसमें आधे गंडे तक बिगोल रिया बाद में मैंने इसको एक सीटी बजा कर कुकर में ही बॉयल किया है लेकिन मैंने पानी नहीं यूज किया इसमें सिर्फ अमुल गोल्ड मिल्की यूज किया है इसमें ही मैंने बॉयल किया है तो आपको इंस्टरंट जो चावल की खीर बनानी हो तो आप एक तरफ चावल को कुकर में बोईल करके रखो और दूसरी तरफ आप ऐसे दूद को उबालो तो 15 से 20 मिनिट में 10 मिनिट लगेगी आपको ये चावल को बोईल करने में और 10-15 मिनिट इसको उबालने में लगेगी तो आपके चावल के खीर सिर्फ 20-25 मिनिट में ही रेडी हो जाएगी इसमें हमें केसर की जरुरत पड़ती है तो ये मैंने थोड़े दूद में केसर के दाने विगो के रखा है जिससे हमारा कलर अच्छा आएगा ओरिजिनल टेस्ट आएगा तो मैंने थोड़ी देर इसको विगोना पड़ता है तो मैंने थोड़ी देर पहले इसको दूद में केसर के दाने लेकर विगो के रखा है ये हैं मिठाई मैट जो हम इसमें चीनी नहीं यूज करेंगे चीनी की जगल हम ये मिठाई मैट यूज करेंगे तो हमें चीनी की जरूरत नहीं पड़ेगी इसमें एक लिटर दूद में हमें एक तीन से चार चमच ही यूज़ करना है तो हमेरा इसमें जो हमें जितना स्वीश पसंद हो इसी तरह से इसको हम यूज़ करेंगे अगर आप ज्यादा पसंद करते तो एक दूर चमच आप ज्यादा यूज़ कर सकते हो इसमें देखो हमारा ये दूद अच्छी तरह से गरम होगा है, अभी इसमें एक दो उबालाएं, बाद में हम इसमें बाकिक इंग्रेडेंस एड़ करेंगे, ये अभी स्राध पक्स चल रहा है, आप सब को ही पता होगा के स्राध हमारा पित्रूओ का दीन होएं, तो हम इसको खीर ही बोग लगाते हैं, चावल की खीर, तो हमने ये आज आपके लिए चावल की खीर बनाई है, जो स्राध में हमें पित्रूओ को बोग लगाते हैं, देखो ऐसे ये कुबालाएं, तो बाद में हम इसमें अवेक्ष, ये सबसे पहले हम, ये काजू, बादाम और पिस्ता की जो मैंने कत्रन बना के रखी है, ये दो से तीन चमच हम इसमें मिक्स करेंगे, थोड़ी से हम इसमें ये चारोड़ी दाना मिक्स करेंगे, अब हम इसमें ये मिठाई मैक याड़ करेंगे, ये पहले हम इसमें हम इसमें ग्रॉड़ी दो से जब एक हैंगे, पीठाइ मेट लेते हैं तो हमें चीनी की जरूरत नहीं पड़ते हैं और इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और इसका कलोर भी बहुत अच्छा आता है देखो यहां मैंने तीन चमच ली है अगर आप चाहते हो आप ज्यादा स्वीट पसंद करते हो तो आप इसमें एक तो चमच ज्यादा एड़ कर सकते हो अगर आप कम स्वीट पसंद करते हो तो एक चमच कम भी मिक्स कर सकते हो इसमें देखो हमारा एक दो उबा लाग गया है अब हम इसमें ये हमारा जो बॉल किया हुआ चावल है वो हम इसमें ऐसे मिक्स करेंगे लाए हम इसमें तक और उप्तुट करें किया तक आसीज давता है वाउनेग्ग के लग एक हम इसमें इसमें ये हमET रुप हम तास हमारा बन बाल कि बाहे है वाइजे Marta बाद में हम इसमें फिर से दो उबा लाने तक ग्यास पर रखेंगे तो हुमरा ये बहुत अच्छा क्रीमी और थोड़ा गर्ड़ा भी बन जाएगा अब हम इसमें मिक्स करेंगे केसर वाला दूद देखो हमरा ये केसर वाला दूद लेने से एक दम अच्छा क्रीमी और आएगा इसे कंट्यूनी रखना है हुलाते रहना है वर्ना नीचे चिपक जाएगा ये दूद और चावल दोनों मिक्स करने के लिए हमें इसे कंट्यूनी चलाते रहना है दो बालाने तक इसको रखना है क्यास पर और बाद में हम अमें ठंडा थोड़े दिर हम जो इसको फ्रीज में रखकर खाते है न तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका एक दो गंटे फ्रीज में रखकर हम जो खाएंगे न तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा इसको साइट साइट से ऐसे ले लेना है तो इससे लच्छे पड़ेंगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा हमें खीर में इससे देखो इसको चिपक ने मत देना कर देखो हमारी खीर रेडी हो गई है अब हम ग्यास के फ्लेम को आफ कर देंगे देखो कितनी अच्छी है और अभी वो ठंडी होने के बाद बहुत गाड़ी बन जाएगी तो हमें ऐसे ही थोड़ी रखनी है क्योंकि हम इसको ठंडी करके खाते हैं और थोड़ी देर जो फ्रीज में रखते हैं तो बहुत अच्छी गाड़ी बन जाती है और क्रीमी भी लग हमारा अच्छा रहेगा तो देखो यह हमारी रेडी है चावल की खीर अब हम इसको सर्विंग बाउल में सव करेंगे सुझ्टा हमारी जा चावल करेंगे बाउल तो यह हम लेगा वा कर दो अ乾्या है थीर रहे हम लेगा करेंगे बास्टाम कर दो देख रहे हम दों हमारी met यह रहे हमें century इसको अब हम काजू बादम और पिस्ता की जो कत्रन है इससे हम गार्नेश करेंगे ऐसे इहें चारोडी जाना इहें केसर पत्ता इहें गुलाब की पत्ते तो देखो हमारी ये रेडी है चावल की खीर ये इंस्टंट बन जाते हैं जरूर एक बार ट्राइ किजे फ्रैंड्स थैंक यू अमूल तीम